तो ये भी जितनी गर्माहट यहाँ विधानसभा के अंदर देखने को मिलेगी, तो राजीव उतनी ही गर्माहट तो हम देख ही रहे हैं विधानसभा चुनावों में इस पूरे मुद्दे को लेकर किस तरह से विपक्ष लगातार इस मुद्दे को गर्मा रहा है और उसकी काट निकालने की कोशिश यहाँ पर bjp की तरफ से हर तरह से की जाती है, कभी ओबीसी का कार्ड खेलकर और अब गरीब का कार्ड खेला जा रहा है। रेवड़ियों की बात यहाँ पर की गई, यहाँ तक कि तमाम एक्सपेरिमेंट्स भी इन चुनावों में हमने देखे हैं पार्टियों की तरफ से करते हुए। और इस बीच कल से आगाज हो रहा है विधानसभा चुनावों का, पहली वोटिंग इन पांच राज्यों के लिए छत्तीसगढ़ से शुरुआत हो रही है। मैं समझना चाहूंगी क्योंकि मूड क्या है जनता का, मुद्दों, किन मुद्दों को लेकर वो मतदान के लिए उतरने वाली है, ये मूड आपसे बेहतर कोई बता नहीं सकता, क्योंकि देश भर में आप जिस तरह से आप इन पांच राज्यों का दर्शकों को माहौल बता रहे हैं, तो मैं समझना चाहूंगी आपने क्या ऑब्जर्व किया, आपका क्या आकलन है?
देखिए पूजा, <clears throat> जब चुनाव होते हैं उसमें कई सारी चीज़ें महत्वपूर्ण मुद्दे के तौर पर सामने आती हैं, लेकिन आजकल हो क्या रहा है, ज़्यादातर लोगों में चर्चा इस बात की होती है कि कौन सी सरकार आने पर, किस पार्टी की सरकार आने पर उन्हें ज़्यादा फायदा क्या मिलेगा, क्या माफ़ी होगी, क्या फ्री मिलेगा, कहाँ पैसा मिलेगा, क्या चीज़ें मिले। असल में छोटी-छोटी चीज़ों पर जनता का ज़्यादा ध्यान रहता है। दीर्घकालिक फ़ायदा मिलेगा कि नहीं मिलेगा और उस तरीके से आ, आ, दूर का सोच करके मुझे लगता है कि जनता वोट नहीं करती, उसे तुरंत का सोच करके आ, कि क्या-क्या सुविधाएं और क्या-क्या चीज़ें उनको मिलने वाली हैं, अगर आप ज़मीन पर देखें। दूसरी बात, इस देश में जाति एक सच्चाई है, इससे इनकार नहीं किया जा सकता और जब भी चुनाव होता है तो जाति बहुत ज़्यादा एक बड़ा फैक्टर सामने आता है। आ, जहाँ तक भारतीय जनता पार्टी की बात है, मैंने कल ही कहा था कि उत्तर भारत में, खास करके उत्तर प्रदेश और बिहार में भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव और राष्ट्रीय अध्यक्ष रहते हुए अमित शाह ने बड़ी गजब की bjp के लिए सोशल इंजीनियरिंग की थी। आ, क्योंकि अगर आप देखें, भारतीय जनता पार्टी पिछले तीन दशकों में अटल आडवाणी के चेहरे के रहते उसने कभी भी देश के ओबीसी का समर्थन उस तरीके से राष्ट्रीय स्तर पर प्राप्त नहीं किया जिस तरह से narendra modi का चेहरा बनाने के बाद किया। narendra modi अपने आप को पिछड़े वर्ग से कहते थे, तो इसलिए एक सोशल इंजीनियरिंग, एक जातिगत समीकरण और हिंदुत्व का कॉकटेल मिलाकर उत्तर भारत में भारतीय जनता पार्टी बहुत ही मजबूत स्थिति में है और आ गई पिछले दस सालों में। और उसका आ, उसका जो समीकरण था वो ये था कि पिछले तीन दशकों में उत्तर प्रदेश और बिहार में मुलायम सिंह यादव या मायावती कांशीराम या लालू प्रसाद यादव बहुत ताकतवर इसलिए बने कि उन्होंने एम वाई समीकरण लालू यादव और मुलायम सिंह ने आजमाया और वो उनके सत्ता में ज़्यादातर रहने में जब जब वो सत्ता में रहे तो इस वर्ग का विकास हुआ, इस वर्ग का डोमिनेंस सोसाइटी पर दिखाई दिया। और मायावती और काशीराम ने पहले तो दलितों और अति पिछड़ों की बात की, बाद में सवर्णों को भी जोड़ लिया और ब्राह्मण भाईचारा सम्मेलन करके सवर्णों को भी जोड़ लिया। ठीक इसी तरह से लालू प्रसाद यादव ने और मुलायम सिंह यादव ने भी पहले तो पिछड़ों की बात की, भूरा बाल साफ करो, इस तरह के नारे दिए, बाद में सवर्णों को भी जोड़ के अपनी पार्टी को बहुत ताकतवर कर लिया और उसमें भारतीय जनता पार्टी के लिए कोई स्पेस नहीं था। लेकिन अमित शाह ने 2014 इलेक्शन से पहले आ, ये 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 संकेत और इस तरह के समीकरण बनाने शुरू किए कि एमवाई समीकरण से, से एमवाई समीकरण पिछड़ों का समीकरण नहीं है, इसमें यादवों का उत्तर प्रदेश और बिहार में जो जो अपलिफ्टमेंट हुआ है, जो उत्थान हुआ है, वो दूसरी बैकवर्ड जातियों का नहीं हुआ है। और बहुत तेजी से लामबंदी के साथ, हालाँकि नीतीश कुमार के साथ bjp ये प्रयोग बिहार में कर रही थी, लेकिन उत्तर प्रदेश में सारे बैकवर्ड चेहरे जो गैर यादव थे उनको अपने पाले में bjp लाने में कामयाब हुई। और आज की तारीख में उत्तर प्रदेश ज्यादातर गैर ओबी गैर यादव ओबीसी के साथ बड़े चेहरों को अपने पास, इसीलिए आप देखिए ओम प्रकाश से राजभर और दारा सिंह चौहान के रूठने मनाने आने जाने का सिलसिला भारतीय जनता पार्टी के साथ लगा रहता है। तो कुल मिलाकर के अमित शाह ने जो बात कही है वो सिर्फ बिहार में यही मैसेज देने के लिए कही है जो वो पहले से ये रणनीति अपनाते रहे। जहां तक आदिवासी गरीब की बात है, मैंने आपको पहले ही कहा कि हर तरफ हर पॉलिटिकल पार्टी की क्षेत्र के हिसाब से अलग-अलग रणनीति रहती है। जब वो आदिवासियों की बात करते हैं, गरीबों की बात करते हैं, मैंने कल भी आपसे कहा था कि अभी डेढ़ महीने तक अनाज देने का फैसला कैबिनेट को डेढ़ महीने बाद करना है, लेकिन छत्तीसगढ़ में जाके चुनाव से पहले प्रधानमंत्री का ये ऐलान कि अगले पांच साल देंगे, ये मैसेज देना है नीचे तक डाउन द लाइन कि ये जो पाँच किलो मिल रहा है जब तक मोदी रहेगा तब तक आपको मिलेगा। और आज जो बात आपने चुनाव की कही, मैं मध्य प्रदेश के महाकौशल इलाके में हूं और पूरे देश में, हालांकि छत्तीसगढ़ झारखंड आदिवासियों का राज्य माना जाता है डोमिनेंस वाला, लेकिन पूरे देश में 2011 की जन जनगणना के हिसाब से सबसे ज़्यादा आदिवासी मध्य प्रदेश में रहते हैं और जिस जिस एरिया में मैं हूं महाकौशल में, इसी इलाके में रहते हैं। और 2018 के चुनाव में आदिवासी कार्ड खेलकर congress ने 38 में से 24 सीटें जीत ली थी। इस बार भी congress ने आदिवासियों के इलाके में उसी तरह का कार्ड खेला है और ये जो इलाका आदिवासियों का है उसको bjp और congress अपने पक्ष में करने में bjp ने पूरी पुरजोर कोशिश ये की है कि 2018 का बदला 23 में ले लिया जाए। और इसीलिए अगर आप देखें लाडली बहना योजना शिवराज सिंह चौहान की हो, उसकी भी शुरुआत यहीं जबलपुर से हुई। प्रधानमंत्री ने भी मध्य प्रदेश के अपने चुनावी दौरों की शुरुआत यहीं जबलपुर से, इसी संभाग से की और प्रियंका गांधी ने भी इस बार यहीं जबलपुर में नर्मदा के किनारे पूजा पाठ करके अपने कांग्रेस के चुनावी प्रचार का श्री गणेश किया। तो ये महाकौशल का इलाका बहुत कुछ तय करेगा कि इस बार मध्य प्रदेश में सरकार किसकी बनेगी।
बिल्कुल बिल्कुल आप सही कह रहे हैं राजीव, और देखना दिलचस्प होगा कि इस बार जनता का मूड होता क्या है, क्या वाकई जो आकलन लगाया जा रहा है परिणाम भी उसके मुताबिक होंगे या नहीं, ये देखना बेहद दिलचस्प।